आपका जो एक लॉयल कमिटेड वोटर बेस जो है वो है व्यापारी, वर्किंग क्लास, मिडिल क्लास। आपने पुडुचेरी का जिक्र किया, वो जो जैन साहब जिसने वो सवाल पूछे थे वो भी वही मिडिल क्लास वर्किंग क्लास व्यापारी था, और वो भी वही सवाल पूछ रहा था कि हम मिडिल क्लास लोग जो है टैक्स भरते रहते हैं लेकिन हमें कुछ राहत नहीं मिलता। क्या मिडिल क्लास के लिए आपके पास कुछ है जिससे उन्हें राहत मिल जाए?
पहली बात है, मिडिल क्लास के विषय में हमारी सोच हमें बदलनी पड़ेगी। मिडिल क्लास कभी भी किसी की दयादान पर जीने के स्वभाव का नहीं है। वे स्वाभिमान से जीने वाला वर्ग है और देश को चलाने में बहुत बड़ा योगदान देने वाला वर्ग कोई है तो मध्यम वर्गीय समाज है। नीचे का तबका है, उसको कुछ मिलना चाहिए, इसकी पॉजिटिव सोच रखने वाला भी मिडिल क्लास का है। और इसलिए भारत में मिडिल क्लास की चिंता करना हम हमारा दायित्व समझते हैं। देश हित में भी हमारा दायित्व, सिर्फ इसलिए नहीं कि वो हमें वोट देता है, देश हित में भी हमारा मत है कि भारत का बढ़ता जाता जो मिडिल क्लास वर्ग है उसकी चिंता करनी चाहिए। अब जैसे महंगाई, आप दो हज़ार तेरह चौदह से निकालिए, इन्फ्लेशन क्या था, फिर मैं कहता हूँ अखबारों के कतरन निकाल के देख लीजिए, आज क्या है जी, हम दो परसेंट तीन परसेंट पर लेके आए गए इन्फ्लेशन जो अट्ठारह अठारह सौ परसेंट पर पहुंचा था। इसका सीधा बेनिफिट किसी को हुआ है तो मध्यम वर्ग को होता है। महंगाई अगर कंट्रोल होती है तो सबसे बड़ा जो सुविधा बढ़ती है, क्योंकि मध्यम वर्ग का व्यक्ति चोरी नहीं कर सकता, मध्यम वर्ग का वर्ग सामाजिक स्थिति में उसको जो रहन सहन है उसमें वो गिरावट नहीं ला सकता है, उसको बोझ झेलना पड़ता है। वो हमने उस पर से मुक्ति दिलाई। मान लीजिए हम एजुकेशन में मेडिकल सीटें बढ़ाते हैं, बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ाई, इसका सबसे पहला बेनिफिशियरी कौन है? मिडिल क्लास के जो एस्पिरेशंस है उसको मैंने एड्रेस किया। उड़ान योजना अगर हम लाते हैं और पच्चीस सौ रुपये में देश का हवाई जहाज में लोग जाना चाहते हैं, समय बचाना चाहते हैं, वो जाते हैं। रेलवे के अंदर एसी कोच में ट्रैवल करने वालों से ज़्यादा आज हवाई जहाज में ट्रैवल करने वाली संख्या हो गई है। ये कौन लोग हैं? मिडिल क्लास है। उसको जाने की संभावना बनी तब जा रहा है। दूसरा, मिडिल क्लास के एस्पिरेशंस के वाले काम कैसे हो, जैसे ये आयुष्मान भारत योजना, लगता तो ऐसा है कि वो गरीबों को पाँच लाख रुपए तक की बीमारी में मदद कर रहा है, लेकिन इसके कारण इतनी बड़ी संख्या में देश में अस्पताल बनेंगे, इसके कारण देश के अंदर इतनी बड़ी मात्रा में अस्पताल में लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। ये सारे मिडिल क्लास के लोग होंगे। मिडिल क्लास के लिए मुद्रा योजना, अब मुद्रा योजना के अंदर करीब पंद्रह करोड़ लोन स्वीकृत होना, इतना बड़ा काम है, इसका सबसे बड़ा बेनिफिशियरी कोई है तो मिडिल क्लास का व्यक्ति है। हमारे देश में मिडिल क्लास को अगर घर बनाना हो तो कभी बैंकों से ब्याज में रियायत उनको नहीं मिलती थी। नोटबंदी के बाद हमने मिडिल क्लास को घर बनाने की जो लोन है, आज अगर वो 20 लाख रुपए की कीमत का घर बनाता है तो पाँच साल के बाद जो बैंक में उसको मदद मिलेगी, उसकी बचत करीब पाँच से छः लाख रुपया होगी। मिडिल क्लास के परिवार के पाँच से छः लाख रुपया मकान में बच जाना, ये बहुत बड़ी काम है, ये हमने किया है। उसी प्रकार से मिडिल क्लास के लोगों को आर्थिक विकास के लिए स्टार्टअप की दुनिया, आज पूरा स्टार्टअप एक प्रकार से मिडिल क्लास ड्राइव कर रहा है। स्टार्टअप को प्रमोट करने के लिए जो हमने योजना बनाई है, जिसका परिणाम है कि आज दुनिया में हम तीसरे चौथे नंबर पर, दूसरे तीसरे नंबर पर हम पहुंच गए हैं स्टार्टअप इकोसिस्टम से। इसका लाभ भी जो एस्पिरेशनल यूथ है मिडिल क्लास का, वो हिम्मत का साथ उसका फायदा उठा रहा है। फिर छोटी छोटी सीधी बातें, जैसे एलईडी बल्ब, मिडिल क्लास के परिवार में अगर दस लट्टू लगे हैं बिजली के, तो आज उसका पाँच सौ, सात सौ, हज़ार रुपया बिजली का बिल कम हो गया, उसको बेनिफिट हुआ है। इनकम टैक्स में जो मदद मिली है उसको बेनिफिट हुआ है। पेंशनर जो कभी तेरह चौदह हज़ार रुपया उसका पैसा का देना पड़ता था, वो आज उसको दो ढाई हज़ार रुपया देना पड़ रहा है। तो कोई भी विषय ले लीजिए, मैक्सिमम अगर सुविधाजनक काम हुए हैं तो मिडिल क्लास के लिए हुए।
चलिए तो।